या फिर जा रहे हैं।
अच्छा।
मतलब ई बैंक वालों के पास कौनो काम धाम नहीं है।
अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या।
दिन भर बैठ के कुर्सी तोड़ेंगे।
तुम्हें शर्म है कुछ? कुछ शर्म हया है?
और जब मन करेगा तो हड़ताल हड़ताल खेलने लग जाएंगे।
हाँ ये कर लो पहले।
और अब की बार तो डायरेक्ट दो दिन की स्ट्राइक कर ली है। सही है, वैसे भी इस महीने कौनो छुट्टी नहीं है। बता रहे हैं कि सरकार बैंकों को बेचने की तैयारी कर रही है।
पैसा ही पैसा होगा।
अरे भैया, जब बैंक वाले बीमा से लेके म्यूचुअल फंड बेच सकते हैं तो क्या सरकार बैंक भी नहीं बेच सकती? आए क्या है कि खरीद फरोख्त तो होती रहती है।
अच्छा।
तो सरकार का भी मन लगा रहता है।
समझ रहे हो, समझ रहे हो ना?
एयर इंडिया को बेचे ही हैं।
सबके सब चोर हैं।
बेचना बहुत जरूरी है।
अच्छा।
इससे मार्केट में डिमांड बनी रहती है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
अब पिछले बजट में ताई जी बताई थी कि दो ठो बैंक बेच देंगी।
साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो।
लेकिन भैया पिक्चर पूरी सस्पेंस वाली निकली।
अच्छा।
मजाल है कि आज तक कौनो जान पाया हो कि आखिर वो दो बैंक कौन से हैं। आए?
अरे बस कर भाई।
बैंक वाले खुद एक दूसरे को शक की नजरों से देखते हैं।
कुछ पूछा पूछा मैंने कुछ?
क्या पता कहो सरकार को खुद ही ना पता हो। लेकिन बैंक वाले भी कौनो कच्ची गोली तो खेले नहीं।
ओ, ओ।
एन मौके पे सब बैंकों का प्रॉफिट वाला सिग्नल हरा कर दिए।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
लेकिन भैया ये मोदी सरकार है,
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
एक बार जो कमिटमेंट कर देती है
उसके बाद तो मैं अपने आप की भी नहीं सुनता।
हाँ, किसान विसान हो तो बात अलग है। बैंक वाले तो कह रहे हैं कि bank bachao desh bachao। बताइए ये भी कोई बात हुई भला?
नहीं।
बैंक पहले है कि देश? अरे बैंक रहे ना रहे, देश रहना चाहिए।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
स्वार्थी पने की हद है। लेकिन बैंक वाले भी बेचारे बड़े शरीफ हैं।
अच्छा।
भोले हैं, जनता का पूरा ध्यान रखे हैं। मजाल है कि हड़ताल के साथ कौनो छुट्टी या फिर संडे वनडे पड़ जाए। वैसे एक चीज हम जनता को और बता दें, जब जब बैंक वाले हड़ताल पे जाते हैं तब तब अपनी सैलरी कटवाते हैं।
तेरे को हरामी समझता था तो तो राम निकला रे, देव मानुस निकला।
मतलब लड़ाई उनकी नहीं बल्कि इस देश की आम जनता की है।
अच्छा।
अब भी समय है, लड़ाई सिर्फ बैंक वालों की नहीं बल्कि इस देश के हर नागरिक की है। बैंक वालों का साथ दो, बाकी फिर हमसे ना कहिएगा कि बताए नहीं।
चलो भाई।
बाकी भैया आज की झक पसंद आई हो तो फौरन वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और चैनल सब्सक्राइब कर लें। आप सुन रहे थे mister Jhakkilal, जो बातों बातों में कर देते हैं लाल। इनकी बातों का अंदाज है निराला। सुनते रहिए हाथ में लेके चाय का प्याला। चलते हैं, कल फिर होगी मुलाकात, तब तक लड़ाते रहिए झक।